कि नमस्कार मैं आज बात करने माला हूं वायगरा को भूल जाओ और अंजीर खाना शुरू करो कि अंजीर खाना चलू करेंगे तो आपकी इच्छा भी बढ़ जाएगी और कट्रोट अभी आएगी चला आएए मेरा नाम है डाउटर दीपक कड़ेकर में मनुविकार सेक्स्रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्तद्नियों महराष्ट में पिछले एकतालीस साल से अकुला में प्रेटिस करा आज में बताने माला हूं अंजीर खाने के 22 कुन से कुन से फाइद है तो आए नमर एक यदि आपको मूह को मास आता होंगा तो आपने क्या करना है कि चार-पांच अंजीर रात को दूद में भीगो के रखना है और सुबह खाने का है आपका मूह का पास निक अंजीर चबा लेते हैं तो आपके किड्नी स्ट्रों में उसमें बहुत साहता हो जाए नमबर तीन एकनी जो है मतलब फिंपल्स मूह के चेहरे के ओपर फिंपल्स आते हैं तो यदि यह जो अंजीर है उसको उसके आपने मिक्सर में डाल के मैश करके पेस्ट बना दिया और तो अंजीर में पोटेशियम ज्यादा है चार से पांच अंजीर आप रोज एक मेना एदी खाते हो तो डाइबिटीस में फायदा होगा शुगर लेवल आपकी कम हो जाएगी पांचबा फायदा जो है वो है बोन्स के लिए बोन्स की स्ट्रेंथ बढ़ती है क्योंकि अंज दक देशिय केम अन्जीर के लिए तो आपको घले की खराश है थे शाय शेयह मिलाने और वह चबाय गात्यूमेर आट अनजीर पांचनक्र respoji बढ़ाता है जिनको जिनको गैस का प्रॉब्लम है एसीडिक का प्रॉब्लम है फिर इरिडेबल बॉवेल है गैसे से पेट फुल जाता है अंगार पेट में होती है तो आप पांच छे अंजी रोज खाते हैं तो आपको उसमें फायदा हो जाएगा नमबर नौ बहुत फायद भड़ाता है और सेक्स की इच्चा बढ़ाता है लेंग की कट्रोथना में फायदिमन होता है देखे अंजीर में आयन है मैगनेशम है सबस्यादा जिंक जिंक है ना जिंक टेस्ट्रोस्टरॉण की लेवल भड़ाता है पोटेशियम वीटामिन बी 6 कैल्सियम यह सभी जो मि तो स्पर्म की मतलब शुक्रानों की मूटिलिटी बढ़ाना यह प्रजोत पात्मक शमाता बढ़ाएगा जिससे उसकी क्वालिटी उसका चलन वहन जो है वो लेंगी की इच्छा और कठोर इसमें सभी में अंजिर के फायदे होगी यह दि आप रोज 5-6 अंजिर हनी के साथ मे तो आपको डिफिनेटली रोज ऐसा तीन बहने करना है आपको डिफिनेटली फायदा हो जाएगा आपको वहाइगरा लेने के जरुद नहीं को बहुत भूल जाएगे कोई दवाई लेने के आपको जरुद नहीं है नंबर 10 अंजीर जो है वह एंटी ऑक्सीडन्ट है एंट काम अंजीर करता है antioxydant का काम करता है तो यह है उसके फाइदे दस्वा नमर का अब मैं आगे बढ़ूंगा अभी मैं बता रहा हूं 11 प्रॉस्टेट ग्लेन को हेल्दी बनाने में अंजीर बहुत अच्छा काम करता है वह म्यूप फैलिधी होती है नंबर तेरा आपकी cholesterol level कम हो जाएगी और cholesterol level कम हो जाती है तो naturally blood pressure में इसका फायदा होगा blood pressure कम रखने में या ज्यादा बढ़ने नहीं देने में फायदा होगा नंबर 14 आपका जो दिल है वो मजबूत रहेंगा heart rate जो है दिल का rate जो है वो भी normal करेगा और दिल को बहुत मजबूत करने का काम अंजीर करता है नंबर 15 दुरिष्टी के लिए विजन के लिए अंजीर बहुत अच्छा काम में आता है क्योंकि उसमें vitamin A है नंबर 16 अंजीर को anti-inflammatory properties है मतलब सूजन कम करता है हमको क्या होता है कि दिन बर में काम करते हो और metabolism चलता है नहीं तो हमारे अंदर सूजन आती है अंजीर खाते है तो अंदर बोड़ी की सूजन कम हो जाएंगी आपका वजन वैसी कम हो जाएगा नंबर 17 अंजीर में anti-oxidant properties है तो cancer होने का डर कम हो जाता है नंबर 18 बालों का स्वास्ति अच्छा रखने में अंजीर काम करता है बालों का स्वास्ति बहुत अच्छा रहता है नंबर 19 आपका मांसिक स्वास्ति बहुत अच्छा रहेगा यदि आप रोज 3-4 अंजीर खात नंबर 21 गर्बोती महलाओं के लिए अच्छा है क्योंकि उसमें फोलिक एसिद है तो गर्बोती महलाओं में अंजीर खा सकती है नंबर 22 आपके बॉड़ी का जो हर्मोनल इंबैलन्स होता है वो संतूलन बनाने में वो काम करेगा अंजीर खानी के इतने सारे बहुत सारे फायदे क्यूंब आपने खाना नहीं है अंजीर घाओ अंजीर अपने घर में रखना है, हरदम रखना है, आप अंजीर बहार जाते हैं, आप जान तो नहीं कर में जाया है जाग मान बला जुरे NICK-P खीकोई इसन उसन खोते हैं तो अंजीर आश कुदनला है। कोई अंजीर के पकोड़े भी बनाते हैं सिंपल है ज्यादा करना नहीं है तो कि अंजीर लाके रखो, चार से पाँच अंजीर पानी में भिगो के रखो, सुबह उटके वो पानी और वो अंजीर खा लेने का है, यदि आपको डायबिटीस नहीं है तो आपने शहत के साथ में मिला के खा सकते हैं, आप तीन मैने ये ख होंगे और आप जो है वो अच्छा जीवन जी सकोगे, ये वीडियो आपको अच्छा लगा, तो जो लोगों को शेर करो, आप आपके दोस्तों को परिवार के लोगों को शेर करो, आप अपका खुद का ख्याल रखेगा, परिवार का ख्याल रखो, क्योंकि आप बहुत बह